उत्पत्ती अध्याय चावतीस और लिया की बेटी दीना जो याकूब से उत्पन्न हुई थी, उस देश की लड़कियों से भेट करने को निकली, तब उस देश के प्रधान हित्ती हमोर के पुत्र शकेम ने उसे देखा, और उसे ले जाकर उसके साथ कुकर्म करके उसको उस कन्या से प्रेम की बाते की, और उससे प्रेम करने लगा, और शकेम ने अपने पिता हमोर से कहा, मुझे इस लड़की को मेरी पत्नी होने के लिए दिला दे, और याकूब ने सुना कि शकेम ने मेरी बेटी दिना को अशुद्ध कर डाला है, पर उसके पुत्र उस समय प याकूब से बात्चित करने के लिए उसके पास गया, और याकूब के पुत्र सुनते ही मैदान से बहुत उदास और क्रोधित होकर आये, क्योंकि शकेम ने याकूब की बेटी के साथ कुकर्म करके इस्राइल के घराने से मुर्खता का ऐसा काम किया था, जिसका करना चित था, हमोर ने उन सब से कहा मेरे पुत्र शकेम का मन तुमारी बेटी पर बहुत लगा है, सो उसे उसकी पत्नी होने के लिए उसको दे दो, और हमारे साथ ब्याह किया करो, अपनी बेटिया हमको दिया करो, और हमारी बेटियों को आप लिया करो, और हमारे संग बसे रह और यह देश तुम्हारे सामने पड़ा है। इसमें रहकर लेन देन करो और इसकी भूमी को अपने लिए लेलो। और शक्केम ने भी दिना के पिता और भाईयों से कहा यदि मुझ पर तुम लोगों की अनुगरह की दुरुष्टी हो तो जो कुछ तुम मुझ से कहो सो मैं द मांगो तो भी मैं तुम्हारे कहे के अनुसार दूँगा परम तु उस कन्या को पत्नी होने के लिए मुझे दो। तब यह सोचकर कि शकेम ने हमारी बहिन तीना को अशुद्द किया है। याकुब के पुत्रों ने शकेम और उसके पिता हमोर को चल के साथ यह उत्तर दिया कि हम ऐसा काम नहीं कर सकते कि किसी खतना रहित पुरुष को अपनी बहिन दे क्योंकि इससे हमारी नाम धराई होगी। इस बात पर तो हम तुम्हारी मान लेंगे कि हमारी नाय तुम्हें से हर एक पुरुष का खतना किया जाए। तब हम अपनी बेटिया तुम्हें बेहा और तुम्हारी बेटिया बेहा लेंगे और तुम्हारे संग बसे भी रहेंगे और हम दोनों एक ही समुदाय के मनुष्य हो जाएंगे पर यदि तुम हमारी बात न मानकर अपना खतना न कराओगे तो हम अपनी लड़की को लेके यहां से चले जाएंगे उनकी इस बात पर हमोर और उसका पुत्र शकेम प्रसंद हुए और वह जवान जो याकूब की बेटी को बहुत चाहता था इस काम को करने में उसने विलंब न किया वह तो अपने पिता के सारे घराने में अधिक पतिश्टित था सो हमोर और उसका पुत्र शकेम अपने नगर के फाटक के निकट जाकर रहवासियों को यो समझाने लगे कि वे मनुष्य तो हमारे संग मेल से रहना चाहते हैं सो उन्हें इस देश में रहके लेंदेन करने दो देखो यह देश उनके लिए भी बहुत है फिर हम लोग उनकी बेटियों को ब्याहले और अपनी बेटियों को उन्हें दिया करें वे लोग केवल इस बात पर हमारे संग रहने और एक ही समुदाई के मनुष्य हो जाने को प खतना किया जाए क्या उनकी भीड़वक्रिया और गायबैल बरन उनके सारे पश्यू और धनसंपत्ति हमारी न हो जाएगी इतना ही करें कि हम लोग उनकी बात मान ले तो वे हमारे संग रहेंगे सो जितने उस नगर के फाटक से निकले थे उन सभोंने हमोर की ओर और उसके पुत्र शकेम की बात मानी और हर एक पुरुष का खतना किया गया जितने उस नगर के फाटक से निकलते थे तीसरे दिन जब वे लोग पीडित पड़े थे तब ऐसा हुआ कि शिमोन और लेवी नाम याकुप के दो पुत्रों ने जो दिना के भाई थे अपनी अपनी तलवार ले उस नगर में निधड़क घुश कर सब पुरुषों को गात किया और हमोर और उसके पुत्र शकेम को उन्होंने तलवार से मार डाला और दिना को शकेम के घर से निकाल ले गए और याकुप के पुत्रों ने घात कर डालने पर भी चढ़ कर नगर को इसलिए लूट लिया कि उसमें उनकी बहिन अशुध की गई थी उन्होंने भेडबकरी और गायबैल और गधे और नगर और मैदान में जितना धन था ले लिया उस सब को और उनके बालबच्चों और स्त्रियों को भी हर ले गए बरन घर-घर में जो कुछ था उसको भी उन्होंने लूट लिया तब याकुब ने शिमोन और लेवी से कहा तुमने जो इस देश के निवासी कनानियों और परीजियों के मन में मेरी ओर ग्रुना उत्पन न कराई है इससे तुमने मुझे संकट में डाला है क्योंकि मेरे साथ तो थोड़े ही लोग है सो अब वे इकटे होकर मुझे पर चढ़ेंगे और मुझे मार डालेंगे सो मैं अपने घराने समेत सत्यानाश हो जाऊंगा उन्होंने कहा क्या वह हमारी बहिन के साथ वेशा की नाई बरताव करे